नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। हम बात करेंगे बिहार के शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव K K Pathak को लेकर। K K Pathak को लेकर आज इस तरह से मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने सदन की कार्रवाई के दौरान कहा, उन्हें ईमानदार बताया और फिलहाल जितनी बातें हुई थी Nitish Kumar ने एक तो अपने ऊपर लगे हुए इल्ज़ामों पर जो Nitish Kumar मुर्दाबाद मुर्दाबाद कर रहे थे विपक्ष नेता, उन्हें भी कहा कि आपका जिंदाबाद। Nitish Kumar का एक अलग ही अंदाज आज देखने को मिला। हमारे साथ बिहार के वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी मौजूद हैं। Nitish Kumar अपने अलग शैली के लिए जाने जाते हैं, उनकी बोलचाल भी अलग है। आज जिस तरह से विपक्ष उन्होंने जवाब दिया आपका जिंदाबाद, और K K Pathak भी इस तरह से खुलकर कहा, आपको क्या लगता है K K Pathak तो आज के बाद और बलवान हो गए ना?
K K Pathak मुख्यमंत्री Nitish Kumar के लिए गले की फांस बन गए हैं। सच तो ये है।
जी।
मुख्यमंत्री ने कल ही सदन में ये बताया था कि उन्होंने जो निर्देश दिया था उसका पालन नहीं हुआ।
हम्म।
हैरानी और अनभिज्ञता जता रहे थे।
हम्म।
उन्हें कहा था ना कल कि दस बजे से चार बजे तक ही स्कूल रखना ठीक होगा।
हम्म।
अब कल कहा, उनके आदेश पर K K Pathak ने अपने पुराने आदेश में संशोधन कर दिया कि दस से चार पढ़ाई होगी।
हम्म। हम्म।
बाकी जो उसी आदेश में था कि नौ बजे से पाँच बजे तक कुछ और भी स्कूल में गतिविधियाँ निर्धारित थी, वो शेड्यूल रखा।
हम्म।
अब आज फिर हंगामा हुआ और विपक्ष बिल्कुल यही सवाल कर रहा था कि अब K K Pathak मुख्यमंत्री का आदेश भी नहीं मान रहे हैं।
हम्म।
यहाँ कहा कुछ और निर्देश कुछ निकला।
हम्म।
आज मुख्यमंत्री ने जो कल K K Pathak पर नाराज़गी जताई थी, आज उनके बचाव में उतर आए।
हम्म।
इसलिए मैंने कहा कि अब तो K K Pathak एक ऐसे अधिकारी हो गए हैं जो इस सरकार के लिए न उगलते बन रहे हैं न निगलते बन रहे हैं। देखिए, K K Pathak ने शिक्षा विभाग का प्रभार संभालने के बाद कुछ ऐसा काम किया है, उनके काम का प्रभाव भी बड़ा सार्थक देखने को मिला है।
कुछ तो लोग उन्हें हीरो की तरह देख रहे हैं।
नहीं, यही कहते हैं हीरो और वो क्या है, ये सब बात नहीं कहेंगे, लेकिन एक अधिकारी के रूप में एक अधिकारी से जो कहीं किसी विभाग का दायित्व मिलता है तो मंत्री गौण हो गए थे, आपने देखा नहीं?
हम्म।
शिक्षा मंत्री की चर्चा गौण हो गई K K Pathak के रहते।
हम्म।
और K K Pathak ने जो कुछ स्कूल शिक्षा में सुधार के लिए कॉलेज तक में जो कुछ कदम उठाया उसने, उसका है कि स्कूल में शिक्षक जाने लगे, उसी दौरान छात्रों की उपस्थिति बढ़ गई।
हम्म।
ये सब तो, तो सकारात्मक है। अब भाई इस सरकारी स्कूल में जो बच्चे जाते हैं पढ़ने के लिए गार्जियन, वो कौन सा क्लास है?
हम्म।
मध्यम वर्गीय है, उससे नीचा का क्लास है, वही लोग ना अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में भेजते हैं। थोड़ा भी सामर्थ्य होता है वो गांव के प्राइवेट स्कूल में और अच्छे स्कूल में लोग भेजते हैं। और उस उस सारे सरकारी स्कूल की जो दशा दिशा हो गई थी वो तो सचमुच में सब वेतन बांट रही है सरकार। कहीं प्राथमिकता तो थी नहीं कि स्कूल में पढ़ाई भी हो। तो K K Pathak ने कहीं ना कहीं एक मिशन के तहत, जिसको आप कहेंगे कि सुधार मिशन के तहत मिशन मोड में काम किया।
और उसका अच्छा परिणाम मिले। लेकिन अब उसमें कई ऐसे फरमान लगातार के के पाठक जारी करते रहे जो न तो कानून की दृष्टि से उचित है न व्यवहारिक है। और वही सब फरमान जो है ये सरकार की गले की फांस बन गई है। आखिर देखिए, संसदीय लोकतंत्र है, लोकतांत्रिक व्यवस्था में सब के लिए, चीफ मिनिस्टर से लेके सब के लिए नियम कानून सब बना हुआ और सब उसमें बंधे हुए हैं।
नहीं, आज वही शिक्षा मंत्री जो पहले थे प्रोफेसर चंद्रशेखर, आज वो हंगामा कर रहे हैं, हाथ में पोस्टर लेके उनके पोल खोल, उनका पोल खोल रहे हैं। तो पहले वो चुप थे।
नहीं देखिए, वो अपना पोल खोल रहे हैं, वो अपने बता रहे हैं कि कितना असहाय थे वो शिक्षा मंत्री के रूप में, उनकी कोई बात वहाँ न चलती थी न सुनी जाती थी। कल जो शिक्षा मंत्री ने, के पूर्व शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने सदन में ही विस्तार से जानकारी दी, वो आपके यहाँ भी लाइव सिटी से भी बात की बड़ा विस्तार से, और वो बताया कि वो कितना असहाय थे। जो कुछ अनियमितता वो बता रहे हैं वो अपने ही कालखंड का बता रहे हैं। ये बता रहे हैं कि इसके लिए वो जिम्मेवार नहीं के के पाठक जैसे बहुत सारा चीज़ जो वहाँ काम दिया गया है लोगों को, काले शिक्षकों को नियुक्ति के लिए जो एक आउटसोर्सिंग की गई थी। के के पाठक की इन कामों की कोई कैसे सराहना कर सकता है? ये निर्वाचित सरकार है, जेपी मूवमेंट से आए हुए हैं नीतीश कुमार। के के पाठक ने फरमान जारी कर दिया कि भाई शिक्षक का कोई संगठन नहीं होगा, संघ नहीं होगा। अब भला बताइए, सिपाही दरोगा का संगठन डिफेंस में तो ये रोक थी कि कहाँ का ये कौन सा ये कानून है। इसके बाद उस पर कार्रवाई भी कर दी। काले शिक्षकों को आपने देखा, शिक्षक महासंघ के एक नेता हैं, वो उनका वेतन पेंशन रोक दिया है। अभी राजभवन से फिर टकराव हो गया है। ये भी हैरानी की बात है कि शिक्षा में सुधार ही के लिए सही। अभी चाणक्य लॉ यूनिवर्सिटी में अभी तीन चार तारीख को एक वर्कशॉप होना था, उसमें वीसी, प्रो वीसी सारे लोगों को बुलाया गया था। अब पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी के वीसी ने गवर्नर से मार्गदर्शन मांगा कि हम क्या करें, उसमें जाएं कि नहीं। कहा कि नहीं, सारे वीसी को गवर्नर ने रोक दिया है कि नहीं, शिक्षा विभाग की ऐसी कोई मीटिंग में, वर्कशॉप में नहीं जाना। ये क्या हो रहा है बिहार में? तो देखिए, शिक्षा में हाँ
लेकिन नीतीश कुमार तो आज, नीतीश कुमार तो आज स्टैंप मारा ना कि हाँ बहुत ईमानदार हैं, कैसे इनको हटा दें?
फिर हम मैंने कहते हैं कौन कह रहा है वो हटाना और रखना तो उन्हीं का दायित्व है। ये जो वो कर रहे हैं तो अब इसको अब भला बताइए ना कि मैं तो मानता हूँ कि सीएम खुद भी अपना असहाय होने की स्थिति भी दिखा रहे हैं। अब आज तो कल का जो आदेश था, इसका मतलब जो चीफ मिनिस्टर का कंटेंशन है, जो उनका स्पिरिट था कल आदेश निकालने का, वो डिफीट हुआ। तभी तो आज ये बात शिक्षा मंत्री ने उनके चीफ मिनिस्टर के उन उसके बयान को फिर से प्रेजेंट किया और बताया कि नहीं, चीफ मिनिस्टर का ये कंटेंशन है कि दस बजे से पढ़ाई होगी चार बजे तक, लेकिन उसके पहले शिक्षक, हम आप भी पढ़े हैं स्कूल में, यही व्यवस्था थी। क्लास दस बजे से लगता था, दस बजे टीचर थोड़े आते थे, दस बजे से तो घंटी पहली बज जाती थी, तो उसके पहले शिक्षक और छात्र भी पहुंच जाते थे। ये झगड़ा वहाँ है कि पाँच से नौ बजे से पाँच बजे तक, आठ घंटी तो तब भी लगेगी, घंटी की अवधि घटा दी गई है। तो कुल मिला जुला कर मुझे लगता है कि अंततः सरकार को विधानमंडल के दोनों सदनों में सदस्यों के जो भाव, उसका भी आदर करना होगा इस सरकार मुख्यमंत्री को।
नहीं, विधान परिषद में तो जांच की भी मांग कर दी गई है। जांच
हाँ हाँ बाबा, जो आपने सुना कोई वीडियो वायरल हुआ है, अब चीफ जब भी के के पाठक के अधिकारियों की मीटिंग लें या किसी और पर कभी बात करते हैं तो जो आप शब्द वो बोला करते हैं, यदि यही तो मैं अब शब्द कह रहा हूँ, अब वो गाली शब्द भी वीडियो वायरल हुआ है कहीं, मैंने वो भी सुना है कहीं।
जी, कुछ लोग तो कहते हैं कि गालियाँ भी देते हैं।
डॉक्टर अजय से जो बात की थी वो वायरल हुआ था। किसी अधिकारी को ये देखिए, शिष्टता उसकी महानता होती है। अब इस तरह से आप यदि किसी के बारे में कुछ कहेंगे तो समाज आपके प्रति जो एक इतना उच्च भाव है कि के पाठक के लोग सराहना करते हैं, उनको मान रहे हैं, आपने हीरो ही अभी कह दिया था, तो यदि हीरो बने तो हीरो में तो सब अच्छी क्वालिटी ना होगी कि वो हीरो विलेन बनने लगेगा। बताइए आप ही, हीरो तो हीरो होता है, अब उसको खलनायक बनने लगेगा, हाँ तो फिर वही होगा।
बात सही है जी। चांद पे दाग लग जाएगा जी।
K K Pathak ने बहुत सारे अच्छे काम किए हैं, लेकिन उनके कुछ ऐसे आदेश हुए हैं। अब एक बात फिर मैं मानता हूँ, आप शिक्षकों से काम लीजिए, शिक्षकों को कहिए पढ़ाने, उनके इसी के लिए बहाल हुए हैं। ठीक है, शिक्षकों को आप निरादर का भाव रख के उसके प्रति एक समाज में शिक्षक का एक दूसरा रोल होता है। समाज एक कहीं ना कहीं एक पीढ़ी बनाने वाला रोल है उसका। वो किसी ऑफिस का किरानी नहीं है, चपरासी नहीं है, अधिकारी नहीं है, लेकिन अधिकारी भी वही शिक्षक, आप चाहे कॉलेज में कोई K K Pathak, हम आप सभी पढ़े हैं किसी शिक्षक से। शिक्षकों में आज कमी आई है, किसने कहा था भाई? इसी लालू जी के राज से शुरू हुआ, शिक्षा मित्र बहाल किए गए, उसमें मुखिया और लोगों ने बहाल किया उनका बस्ता ढोने के लिए। उन उस शिक्षा मित्रों को भी नहीं पता होगा कि आज इतनी इतना हम पर पढ़ाने का दबाव होगा। और ग्यारह सौ में जो बहाल हुए थे आज चालीस हज़ार पा रहे हैं। ये उम्मीद ऐसे शिक्षक बहाल हुए। नीतीश कुमार आए तो डिग्री लाओ नौकरी पाओ कर दिया उन्होंने। अब जो आप इस तरह से आपका तो ठीक है, बीपीएससी से बहाली हुई, एक संस्था है, उसकी अपनी विश्वसनीयता है, मानक है। आज जो दो लाख शिक्षक बहाल हुए हैं उसको कहेंगे कि सभी मेधा पर बहाल हुए हैं, लेकिन अभी जो चार चार लाख शिक्षक जो पहले से कार्यरत थे उसमें मेधा आप तलाश रहे हैं और उनको अब जो कोई दस साल पंद्रह साल से काम कर रहा है उसको ये कहिए कि सभी अयोग्य हैं, यह भी कहना गलत है। कुछ है अयोग्य, अरे भैया आप तो क्लास वन के बच्चों को पढ़ाना है तो कुछ का आप इन सर्विस ट्रेनिंग दीजिए ना कि भैया तुम बच्चों को कैसे शिष्ट बनाओगे, जो अभी न्यू कमर बच्चे हैं उसको कैसे स्कूल में, कुछ ही ढंग की बात सोचनी होगी, हमारे हम सोच बदलनी होगी। एक बार आप सारे शिक्षकों को कहें कि अयोग्य हैं। अभी जो अभी सक्षमता परीक्षा हो रही है, मेरी अपनी भी ये राय है, निजी राय, या कहिए कि एक समाज में नागरिक होने के नाते ना, एक शिक्षक को कितनी परीक्षा दी जाएगी। नियुक्ति के समय तो परीक्षा होती है, इस सर्विस के समय दस पाँच साल के बाद परीक्षा लेके ये कहा जाए कि आप सक्षम नहीं हो। हम आप भी अखबार से जुड़े लोग हैं, अभी इसको हम जनरल नॉलेज पूछें और या हम ही से पूछें, हम नहीं बताएं तो आप कहेंगे कि ये अयोग्य हैं।
ये कोई बात हुई? ये सोच बदलनी होगी। मैं मानता हूँ शिक्षक समाज में एक आदर पाने वाले सोसाइटी में लोग माने जाते हैं और हम शिक्षकों को लगातार अपमानित कर रहे हैं, प्रताड़ित कर रहे हैं। पूरे बिहार में शिक्षा विभाग की हालत भाई कहाँ छूटे एक अधिकारी को यदि इतना ही योग्य है उसको बना नहीं देना शिक्षा मंत्री, या उससे भी उच्च, कोई उच्च दायित्व दे दीजिए यदि इतना ही उसमें सुधार का कैलेबर दिखता है तो। इसलिए मेरा कहना है कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आज की तारीख में सरकार के लिए गले की फांस बन गए हैं। और जिस ढंग से लगभग छः लाख शिक्षक परिवार, शिक्षक नहीं है शिक्षक परिवार, विभाग के अधिकारी सभी स्तर पर जिस ढंग से एक डर डर भय का एक, एक माहौल बन गया है शिक्षा विभाग में, सरकार को इसे भी देखना होगा। अब वो देखिए ना, एक शिक्षक डंडा के बल पर शिक्षक पढ़ाएगा जी। छात्र तो शिक्षक के डर से क्लास आता था, पढ़ता था। अभी शिक्षक को भी छात्र के हिसाब से विभाग जिस ढंग से कर रहा है, और अब किसी ने इसको सोचा है निरीक्षण के नाम पर अभी जो मॉनिटरिंग किया है, क्या हो रहा है स्कूलों में, मिड डे के इस इंस्पेक्शन के लिए अभी प्रखंड लेवल पर जो लोग इस काम के लिए देखे गए हैं, निर्धारित मासिक वसूली हो रही है। प्रखंड शिक्षा अधिकारियों के बारे में आम शिकायत है कि हर स्कूल में उनकी बंधी बंधाई रकम होती है, जो अभी दस बजे से हुआ है ना, अब वो नौ पैंतालीस में पहुंच जाएंगे और कोई दस पाँच होगा कि पूरे दिन का वेतन काटेंगे। सब जगह वसूली हो रही है, अधिसंख्य जगह ये आम शिकायत हाँ हो रही है।
विद्या के मंदिर से वसूली
कौन रोकेगा इसको? के के पाठक तब तक नई बात पहुंचती है, न कोई वहाँ साहस करता है देखने। काश कोई थर्ड एजेंसी जरा फीडबैक लें कि आज बिहार में सुधरी है इसको, तो हर कोई स्वीकार करेगा कि बिहार में के के पाठक के आने के बाद शिक्षक स्कूल जाने लगे हैं और ये बल मिल गया। अभी देखिए दो लाख से अधिक बीपीएससी सेट, यही तो रोना था कि स्कूल में छात्र थे, पढ़ाने वाला नहीं था। अब ग्रामीण स्तर तक भी जो पोस्टिंग हुई है, पहले तो अधिसंख्य ग्रामीण स्कूल में शिक्षक ही नहीं थे। ये भी मैं मानता हूँ एक नीति हुआ कि नहीं, अभी जितने नियुक्त शिक्षक हैं नए नियुक्त हुए हैं, ग्रामीण क्षेत्रों के स्कूल भरे गए हैं। अब शहरों में फिर है, लेकिन अब देखिए उसमें कभी स्थानांतरण नीति की बात हो रही थी, सब चला गया। अब कल होके चाहे के के पाठक रहे कोई और हैं, आप देखिएगा शिक्षा विभाग में वो दिन दूर नहीं होगा कि सबसे बड़ी इंडस्ट्री, ट्रांसफ़र इंडस्ट्री शिक्षा विभाग में आपको देखने को मिलेगी। आपने देखा है राजधानी के कॉलेज का ज़रा देखिए ना, उन कॉलेजों में किन किन अधिकारियों की के परिवार के लोग काम कर रहे हैं, कैसे वहाँ जमे हैं। इसी तरह से शहरों के स्कूल में जो की थैन किन पैरवी वाले पैसा वाले लोग जम जाते हैं, ग्रामीण क्षेत्र के स्कूल खाली पड़े थे। एक नीति के तहत पोस्टिंग हुई है, लेकिन फिर आप देखिए अब थर्टी फाइव परसेंट नहीं फिफ्टी परसेंट है प्राइमरी में महिलाओं के लिए आरक्षण। अब महिलाओं को आपने यदि ग्रामीण क्षेत्र में कर दिया, उनके आवासीय समस्या है, ये कौन एड्रेस करेगा?
सभी स्कूल तो शहर के राजधानी में नहीं ना है भाई, वो प्रखंड मुख्यालय से भी पाँच किलोमीटर दस किलोमीटर ग्रामीण क्षेत्र में स्कूल है। आप जिसको भेज रहे हैं उसको आप पनिशमेंट कर रहे हैं, उससे कुछ आपको पाना है, आपके बच्चों को पढ़ाएगा तो उसके रहने की सुविधा। अब एक आपने अभी सोच बनी कि हम सब जगह आवासीय सुविधा उपलब्ध कराएंगे, लोग से मकान, ये सब तो अच्छी अच्छी सोच है। इम्प्लीमेंट एक दिन में होगा क्या? नहीं, शिक्षक आ गए हैं, जैसे अस्पताल में यदि डॉक्टर आ जाएगा तो, तो मरीज को देखना शुरू कर दिया, वहाँ दवा भी चाहिए, तो देखना पड़ेगा ना समग्रता में।
इन सब पर देखना पड़ेगा।
ये हम हमें लगता है कि एक K K Pathak की मंशा और नियत पर नहीं हम सवाल उठा सकते हैं, लेकिन उनके तौर तरीके हैं उसकी कदापि सराहना नहीं की जा सकती।
देखिए, तौर तरीकों पर खुलकर बोल रहे थे अरुण पांडे जी हमारे साथ थे, क्या कुछ विश्लेषण किया है, क्या कुछ जानकारी दी है और सरकार के लिए वो गले के फांस बनते जा रहे हैं, आखिर क्यों, इसका भी पुरजोर तरीके से जिक्र किया है इस वीडियो में। आपने समझा होगा, जाना होगा और जो शिक्षक इस वीडियो को देख रहे होंगे वो भी समझ रहे होंगे कितनी हकीकत बात अरुण पांडे जी ने कही है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।